आज Nepal Team को गाइस खाली एक विकेट से हार मिला, जो कि Nepal Team जीता हुआ मैच गाइस Nepal Team हारा है, हंड्रेड परसेंट जीता हुआ। Nepal Team ऐसा खेलता रहेगा तो Nepal Team को कोई सपोर्ट नहीं करेगा। जो लीग टू का जो मैचेस है गाइस, Nepal Team लगातार हार रहा है, उसमें कोई जीत नहीं पा रहा है, कुछ इंप्रूव नहीं हो रहा, क्योंकि Nepal Team जिस पहले खेल के आ रहा था उसमें और अभी में ज़मीन आसमान का फ़र्क है, क्योंकि Nepal Team कभी हार नहीं मानता था। Monty Desai क्या कर रहे, rohitpaudel क्या कर रहे, समझ से बाहर है। आज Nepal Team को गाइस खाली एक विकेट से हार मिला, जो कि Nepal Team जीता हुआ मैच गाइस Nepal Team हारा है, हंड्रेड परसेंट जीता हुआ मैच। पहले तो Nepal Team लग रहा था कि Nepal Team सौ रन पे ऑल आउट हो जाएगा, लेकिन वो rohitpaudel का नॉक, AarifSheikh का नॉक, उसके बाद गाइस लास्ट में आके लोअर ऑर्डर में आके जो हिसाब से फिनिश किए थे गुलशन झा ने, फिफ्टी थ्री में आए थे, पांच लंबे लंबे छक्के थर्टी फाइव गेंद पे, और देख के गाइस मज़ा आ गया था। ऐसा लग रहा था कि Nepal Team में मैच जीत जाएगा। भी गाइस लास्ट में ये हुआ कि Nepal Team को एक विकेट से मैच हार मिला, एक विकेट से, जो कि गाइस Nepal Team ने गाइस आज बहुत अच्छे से फाइट किया। हम लोग यही Nepal Team को जानते थे जो Nepal Team को आज हम लोग देखे, जो Nepal Team ने हार नहीं माना। जो कि गाइस मैं बोल बोल कर थक गया था कि AarifSheikh को लाओ मिडल ऑर्डर में, AarifSheikh मिडल ऑर्डर का बेस्ट खिलाड़ी है। मैं जो कि आप लोगों को बोल रहा था, बार बार मैं बोल रहा था, और ऐसा लग रहा था गाइस कि बोला था जब Nepal Team ने खेला गाइस लाजवाब खेला गाइस, Nepal Team के लिए सैल्यूट होना चाहिए, क्योंकि ऐसा लग रहा था गाइस कि जो मैं बोल रहा था बार बार बोल के आ रहा था कि Nepal Team को चेंजेस करना है, KushalBhurtel को बाहर करना है, KushalBhurtel को बाहर किए थे, kushalmalla को बाहर किए थे, अच्छी बात है दोनों खिलाड़ी को बाहर किए थे। बिल्कुल गाइस फिर भी Nepal के टॉप ऑर्डर से रन नहीं बना, अर्जुन साउथ ने कुछ नहीं कर पाए, AarifSheikh ने कुछ नहीं कर पाए, भीम सार्की भी कुछ नहीं कर पाए, जो कि ये लोग अच्छे सेट हो गए थे, ज़्यादा बॉल भी खेल लिए थे, लेकिन फिर भी अपना विकेट फेंक के चले गए थे। बिल्कुल गाइस जिस हिसाब से पार्टनरशिप लगाए थे AarifSheikh और rohitpaudel ने गाइस मज़ा आ गया था मैच देखे। वो पार्टनरशिप के चलते Nepal Team ने दो सौ बीस बोर्ड में लगाया। लेकिन लास्ट में जिस हिसाब से गुलशन झा ने गाइस ने आके बैटिंग किया था, तो उनके लिए गाइस आप जितना तारीफ करो उतना कमती है। मैं बार बार बोल के यही आ रहा था कि गुलशन झा को लोअर ऑर्डर में आके बैटिंग से रन बना के देना है, बैटिंग से तो आप रन बना के दिए थे, लेकिन गाइस गेंदबाजी भी शानदार किए थे गुलशन झा ने, आज बहुत ज़बरदस्त गेंदबाजी भी किए थे। फिर गाइस वो मत बोलो AarifSheikh और rohitpaudel का नोक, क्योंकि AarifSheikh भले गाइस थर्टी फाइव रन बना के गए थे, बहुत ज़्यादा बॉल खेले थे, लेकिन वो उनको ज़रूरत था उस टाइम rohitpaudel का साथ देना। जिस हिसाब से गाइस rohitpaudel ने बैटिंग किया था, सेवेंटी टू गेंद पे साठ रन बनाए थे, उसमें गाइस चार लंबे लंबे छक्के मारे थे rohitpaudel ने। तो rohitpaudel ने गाइस क्लास अपना दिखाया था, क्योंकि गाइस बॉल थर्टी वन रन पे गाइस तीन विकेट Nepal Team का गिर गया था। अगर वो AarifSheikh और rohitpaudel का अगर पार्टनरशिप ना लगा होता, अगर rohitpaudel आउट हो जाते, AarifSheikh आउट हो जाते, तो Nepal Team दो सौ बीस रन नहीं लगा पाता। भाई गाइस गुलशन झा ने भी ज़बरदस्त आज बल्लेबाजी किया। बिल्कुल गाइस बाद में ये हुआ कि Nepal Team को हार मिला। हम लोग को दुखी है क्योंकि रात भर हम लोग जागते हैं, फिर Nepal Team हार जाता है, लेकिन गाइस Nepal Team ने आज फाइट किया।
आज फाइट दिखाए, बल्लेबाजी से ले लो, चाहे फील्डिंग से ले लो, चाहे गेंदबाजी से ले लो, जो भी डिपार्टमेंट ले लो, तीनों डिपार्टमेंट Nepal Team ने बढ़िया किया। Nepal Team ने फाइट किया। बिल्कुल गाइस Oman ने अच्छा खेला, क्योंकि Oman ने गाइस एक विकेट से मैच जीता। ये हार नहीं बोला जाएगा क्योंकि Nepal Team सुनो जीता हुआ था, जीता मैच Nepal Team हारा। शुरू में Nepal Team हारा हुआ था, लेकिन जिस हिसाब से Nepal के बल्लेबाजों ने कम बैक किया उस हिसाब से गाइस ऐसा लग रहा था कि Nepal Team 220 रन बोर्ड में लगाए तो Nepal Team जीत जाएगा। गाइस लास्ट में Nepal Team को एक विकेट से हार मिला। भी गाइस गेंदबाजी शानदार हुआ, गुलशन झा ने 47 रन दे के 5 विकेट लिया, जो कि गाइस करण केसी को 2 विकेट मिला, sandeeplamichhane को 1 विकेट मिला था, क्योंकि sandeeplamichhane उतनी अच्छे से गेंदबाजी नहीं कर पा रहे जिस हिसाब से गेंदबाजी करके आ रहे थे, जिस हिसाब से गेंदबाजी कर रहे थे। क्योंकि अगर ये मिडल में आके विकेट लिए होते तो Nepal Team में मैच जीत जाता। क्योंकि गाइस Nepal Team को फिर आज के मैच में एक विकेट से हार मिला, जो कि आप लोग खुश नहीं होंगे, आप लोग नाराज होंगे, क्योंकि Nepal Team Oman से, कनाडा से काफ़ी अच्छा टीम है, काफ़ी मजबूत टीम है, फिर भी Nepal Team कनाडा से हार गया, फिर भी Nepal Team Oman से आज फिर मैच Nepal Team ने हार गया। जो लीग 2 का जो मैचेस है Nepal Team लगातार हार रहा है, उसमें कोई जीत नहीं पा रहा है, कुछ इंप्रूव नहीं हो रहा है। रोहित Monty Desai क्या कर रहे हैं, rohitpaudel क्या कर रहे हैं, समझ से बाहर है। बहुत लोग बोलते हैं कि Monty Desai पहले पैसा ले रहे हैं, अपना सैलरी ले रहे हैं, मालूम नहीं गाइस, अगर Nepal Team ऐसा खेलता रहेगा तो Nepal Team को कोई सपोर्ट नहीं करेगा, क्योंकि Nepal Team जिस तरह पहले खेल के आ रहा था उसमें और अभी में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। क्योंकि Nepal Team कभी हार नहीं मानता था, जैसे आज Nepal Team ने हार नहीं मान रहा था, जैसे Nepal Team ने Oman के खिलाफ हार नहीं मानता, ये Nepal Team को हम लोग जानते थे। ऐसे Nepal Team को खेलना है बाकी मैचेस, अगर Nepal Team को लीग 2 में अच्छा करना है तो। तो गाइस किसने अच्छा खेला आप कमेंट कर सकते हो, अपना राय दे सकते हो। अगर गाइस वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक भी करो, चैनल को सब्सक्राइब भी करो, अपना दोस्त में वीडियो को।